हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एस चांद पब्लिकेशन के ऑफिशियल YouTube चैनल पे। दोस्तों मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं आप सभी के लिए बहुत शानदार एक किताब, verbal and non verbal reasoning की एक बेहतरीन किताब। दोस्तों ये जो बेहतरीन किताब है, ये इतनी बेहतरीन किताब है कि वर्बल रीजनिंग हो, लॉजिकल रीजनिंग हो या Non-Verbal Reasoning हो, दोस्तों उसके सारे चैप्टर्स को कवर करते हुए ये किताब है। आप Banking का, SSC का, रेलवे का कोई एग्जाम दे रहे हैं दोस्तों, धीरे धीरे अब तो एंडिंग पे हम पहुंच चुके हैं। आज जो हम वीडियो लेके आए हैं दोस्तों वो है आपका चैप्टर नंबर 15, वो भी पार्ट 2 का, यानी लगातार चलती चली जा रही है सीरीज और उसके पार्ट 2 के चैप्टर नंबर 15 पे भी आ चुके हैं। एक बात जरूर कहना चाहूंगा दोस्तों, आप कोई भी चीज की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, इस बुक को जरूर देखिए, अच्छे से देखिए। इसके अंदर पहले कॉन्सेप्ट समझाए गए हैं, कॉन्सेप्ट के बाद कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं, एग्जाम्पल के बाद में आपके पास एक्सरसाइज है, एक बहुत बड़ा क्वेश्चन बैंक है, और वहां तक बात खत्म नहीं होती, उसके बाद आंसर और आंसर के बाद सोल्यूशन। एक एक चीज अगर आपको कहीं मिलेगी तो दोस्तों वो यही मिलेगी आपके प्यारी किताब एस चांद पब्लिकेशन की verbal and non verbal reasoning पे। उसका वीडियो सॉल्यूशन के बारे में सोचा गया और हम वीडियो सॉल्यूशन लेके आए। दोस्तों ये वीडियो सॉल्यूशन चैप्टर नंबर 15 का है। इसका मतलब समझ लीजिए, अगर आप आज पहली बार आए तो आप नए हैं, पहले पुराने वाले वीडियोस देखिए, एटलीस्ट Non-Verbal वाले सारे देख लीजिए। आज एक अलग ही चैप्टर लेके आया हूं दोस्तों, dot situation. Banking के भी प्रीवियस ईयर में आपको पता है तो बता दूं, dot situation के questions आते थे जब तक Non-Verbal आती थी। लिए चलता हूं दोस्तों, एक ही एक्सरसाइज है, टोटल एक्सरसाइज 15, उसके कुछ questions हम करें, उससे पहले इसकी थ्योरी के बारे में समझ लेते हैं। बेसिक थ्योरी क्या है वो मैं समझाता हूं आपको कि इसके पीछे का बेसिक थ्योरी क्या है। देखिएगा यहां पे आपको एक क्वेश्चन फिगर मिलेगा, पहले डायरेक्शन पढ़ लेते हैं उसके बाद मैं बताता हूं। डायरेक्शन में लिखा है दोस्तों, in each of the following question from amongst the figures marked 1 2 3 4 select that one which satisfy the same condition of the placement of dot in figure X। क्या मतलब है इसका? इसका मतलब यह है कि हमें इस फिगर में जहां ये डॉट लगा है, आपको डॉट नजर आ रहा है, इस डॉट को सेटिस्फाई करना है। यानी आपको यह देखना है दोस्तों, ये जो डॉट लगा है ये राइट now किन किन को लिए है, यानी कौन कौन से फिगर्स पे है। ओनली वैसा वाला फिगर आपको जहां मिल रहा है वही हमारा आंसर है। अभी समझाता हूं एक एक क्वेश्चन को करके, जरा देखें ध्यान से। क्या ये डॉट सर्कल को टच कर रहा है? नहीं कर रहा है। ये डॉट एक तो ट्रायंगल में है, एक स्क्वायर में है, यानी ये डॉट की सिचुएशन कुछ ऐसी है कि आपको ऐसी एक सिचुएशन देखनी है जो केवल ट्रायंगल और स्क्वायर में हो। जरा देखते हैं दोस्तों, केवल ट्रायंगल और स्क्वायर, यहां पे आपको नजर आ रहा है एक डॉट लगाया जा सकता है, सेम सिचुएशन है आपका, यहां पे केवल ट्रायंगल और स्क्वायर है, यहां भी केवल ट्रायंगल और स्क्वायर है।
जरा यहां देखें हम, आप ढूंढते रह जाएंगे क्योंकि सर्कल का पोजीशन ही ऐसा बना है कि अगर कोई सर्कल के बाद ट्रायंगल है तो वहां स्क्वायर नहीं है, सर्कल के बाद स्क्वायर है तो ट्रायंगल नहीं है। जो कॉमन पोर्शन है वहां सर्कल भी है। हमें सर्कल नहीं चाहिए था ना, सर्कल नहीं चाहिए था। बात समझ आई आपको? एक और क्वेश्चन करते हैं, देखिएगा। आप देख सकते हैं सर्कल और ट्रायंगल तो मिले ही नहीं यहां पे। जब मिले ही नहीं तो फिर वो सिचुएशन बनी नहीं, सिचुएशन नहीं बनी तो सेटिस्फाइड डॉट किया ही नहीं। इधर अगर हम देखें तो दोस्तों ये वो कॉमन पोर्शन है जहां पे सर्कल, स्क्वायर और ट्रायंगल कॉमन है। ध्यान से देखिएगा, जो मैंने रेड किया है वो ऐसा पोर्शन है जहां स्क्वायर और ट्रायंगल मिल रहे हैं। बट जब ये स्क्वायर और ट्रायंगल मिल रहे हैं आपको एक सर्कल भी मिल रहा है जो सर्कल से हमें दूर रहना है। यानी हमारे पास कुल मिला के केवल फर्स्ट ऐसी सिचुएशन है जहां पे डॉट उसी जगह को सेटिस्फाई कर रहा है जहां रेक्टेंगल, स्क्वायर और ट्रायंगल मिल रहे हैं। एक आध क्वेश्चन और करेंगे तो शायद और क्लैरिटी आएगी, फिर हम स्पीड बढ़ाएंगे हमारे क्वेश्चंस को करने की। देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, मेरा डॉट जहां पे लगा है वहां पे एक तो ट्रायंगल आ रहा है और एक सर्कल आ रहा है। स्क्वायर से तो बाहर है, यानी मुझे देखना है सर्कल और ट्रायंगल, सर्कल और ट्रायंगल का डॉट। जरा देखिए, सर्कल और ट्रायंगल तो अपने आप में मिले ही नहीं, जब मिले ही नहीं तो वो सिचुएशन बनी नहीं। सर्कल और ट्रायंगल जहां मिल रहे हैं वो ये वाला पोर्शन है, आपको दिख पा रहा होगा, सर्कल और ट्रायंगल यहां पे मिल रहे हैं, लेकिन जहां ये मिल रहे हैं वहां स्क्वायर भी आ रहा है और हमें स्क्वायर से बाहर रहना है, ये भी हमारे काम का नहीं है। सर्कल और ट्रायंगल यहां पे मिल रहे हैं जहां पे स्क्वायर नहीं है, और हमें ऐसा ही चाहिए था जहां सर्कल और ट्रायंगल मिल रहे हैं, स्क्वायर नहीं है। यहां अगर मैं देखूं सर्कल और ट्रायंगल का इंटरसेक्शन इस बड़े पोर्शन पे, और जहां पे ये बड़ा पोर्शन है वो स्क्वायर के अंदर ही है, बाहर नहीं है। तो ऐसी कोई जगह नहीं है जो सर्कल ट्रायंगल के पास तो है लेकिन स्क्वायर के पास नहीं है। यानी dot situation को सिर्फ ये थर्ड ऑप्शन ही सेटिस्फाई कर रहा है। I am sure धीरे धीरे चीजें और बेहतर होती जा रही हैं। मुझे फिगर में देखना है कि डॉट किन किन के पास है, क्या ऐसा ही कोई जगह और देखना है, बस यही देखना है क्वेश्चन में। एक और क्वेश्चन करते हैं, देखिए यहां जो क्वेश्चन आएगा, क्वेश्चन नंबर थर्ड को ध्यान से देखिएगा। मुझे जो डॉट की सिचुएशन चाहिए वो क्या है? डॉट की सिचुएशन है दोस्तों सर्कल और स्क्वायर ट्रायंगल से दूर है, सर्कल स्क्वायर, सर्कल स्क्वायर, दिमाग में रखिए सर्कल स्क्वायर। देखिएगा दोस्तों, ये मेरा स्क्वायर है, ये मेरा सर्कल है, सर्कल स्क्वायर यहां पे मिलता है। जहां भी सर्कल स्क्वायर मिल रहा है वो ट्रायंगल के अंदर है। ट्रायंगल से दूर रखना है मुझे, ट्रायंगल से दूर रखना है मुझे। देखिएगा जरा सर्कल और स्क्वायर कहां मिल रहा है दोस्तों, सर्कल और स्क्वायर यहां पे मिल रहा है। जहां सर्कल स्क्वायर मिल रहा है वो ट्रायंगल के अंदर है, वो नहीं चाहिए मुझे, इसको भी कैंसिल आउट कर दो भाई। सर्कल और स्क्वायर देखिएगा, सर्कल और स्क्वायर जहां मिला है वो ट्रायंगल के अंदर है, ये भी नहीं चाहिए। सर्कल और स्क्वायर ये वाला पोर्शन आपको नजर आ रहा है, यहां अगर मैं डॉट लगाता हूं तो ये सर्कल में है, स्क्वायर में है, ट्रायंगल में नहीं है, और वही हमें चाहिए था, जो ट्रायंगल में नहीं हो, सर्कल और स्क्वायर में हो। ये है dot situation दोस्तों। एक्चुअली में अगर आप देखें थोड़ा सा जटिल है, चीजों को समझेंगे तो आसान हो जाएगा। हमें एक्चुअली एलिमिनेशन ही करना होगा और कोई तरीका ही नहीं है हमारे पास। एक और क्वेश्चन देखिए जरा, कॉमन टू ऑल, ये जो डॉट है ना, सर्कल में भी है, ट्रायंगल में भी है, स्क्वायर में भी है, सभी जगह है। हमें एक ऐसा डॉट ढूंढना है, एक ऐसा एरिया ढूंढना है जो तीनों में कॉमन हो। आप देख सकते हैं यहां पे स्क्वायर बाहर आ गया, हमारे काम का नहीं है। आप देख सकते हैं यहां स्क्वायर और ट्रायंगल आपस में मिल नहीं रहे हैं। आप देख सकते हैं सर्कल और स्क्वायर आपस में नहीं मिल रहे हैं, तो जब नहीं मिल रहे हैं तो कॉमन प्लेस बनेगी नहीं। यही एकमात्र जगह आपको जहां मैंने डॉट लगाया, आप देखिएगा यही एकमात्र जगह है जहां सर्कल भी है, स्क्वायर भी है और ट्रायंगल भी है। तीनों चीजें मिल गई, आंसर राइट हो गया। ये मेरा क्वेश्चन नंबर 4 का सेकंड हो गया। चलिए धीरे धीरे ही सही चीजें बेहतर होती चली जा रही हैं, क्वेश्चन हम करते जा रहे हैं। अब दोस्तों दो दो डॉट आ गए, एक छोड़िए, इस बार दो दो डॉट के सेटिस्फैक्शन को करना पड़ेगा हमें। पहला डॉट, एक एक करके चलते दोस्तों। पहला डॉट है मेरा सर्कल और ट्रायंगल का। यहां पे ये वाला जो डॉट है ना, circle triangle only, circle triangle only, circle triangle only, circle triangle only, circle triangle only. यहां देखिए जरा, सर्कल ट्रायंगल ओनली नहीं बन रहा। क्यों नहीं बन रहा भाई? सर्कल ट्रायंगल जो है वो इस पोर्शन में है और ये स्क्वायर के पास भी है, इसे हम कैंसिल आउट कर लेते हैं। 3 4 में से एक एलिमिनेशन हो गया, 3 रह गए हमारे पास। अब देखते हैं दोस्तों स्क्वायर ट्रायंगल, स्क्वायर और triangle without circle, square triangle without circle, जरा देखिएगा, स्क्वायर और ट्रायंगल जहां मिल रहे हैं, ये वाला पोर्शन ये सर्कल के अंदर भी है, एलिमिनेट कर दो भाई। स्क्वायर ट्रायंगल यहां पे मिल रहा है लेकिन ये सर्कल के अंदर भी है, इसे भी छोड़ दो। स्क्वायर ट्रायंगल यहां पे मिल रहा है, ये सर्कल में नहीं है, यही मेरा आंसर है। और वैसे आपको देख लीजिए ये वाला एलिमिनेट हो गया था, ये दोनों एलिमिनेट कर दिए थे, इसे तो आंसर होना ही था। दो dot situation में यही अपनाना है आपको, बेसिक नियम यही है, आप उस डॉट को लेके चलिए, बाकी चीजें एलिमिनेट करते चलिए। देखते हैं दोस्तों एक और क्वेश्चन को अच्छे से। क्वेश्चन नंबर 6 पे आ चुके हैं, बहुत आराम से एक एक क्वेश्चन को मैं समझा रहा हूं। जरा इस डॉट की सिचुएशन देखिए, ये जो डॉट है ये केवल स्क्वायर और ट्रायंगल में है, स्क्वायर ट्रायंगल, ये देखिए साहब केवल स्क्वायर ट्रायंगल, यहां पे स्क्वायर ट्रायंगल तो है ही नहीं कोई जगह पे, छोड़ देते हैं इसे। यहां पे स्क्वायर ट्रायंगल दोनों अकेले कहीं मिल ही नहीं रहे, क्यों नहीं मिल रहे भाई? ये वाला स्क्वायर ट्रायंगल अगर लोगे आप तो आप देखोगे कि यहां पे तो सर्कल आ ही रहा है, यहां पे भी सर्कल आ ही रहा है, स्क्वायर ट्रायंगल का अलग से कोई ऑप्शन है ही नहीं आपके पास, यही खत्म हो गया। यानी मेरे एक dot situation से ही सेकंड, थर्ड और फोर्थ तो एलिमिनेट हो गए। फिर भी मैं रुकूंगा नहीं, मैं एक बार कोशिश करूंगा कि जो एक सिंगल डॉट एक्स्ट्रा बच गया उसको देख लूं। ये जो डॉट है मेरा ये है ट्रायंगल सर्कल पे, जरा देखिएगा ट्रायंगल सर्कल, यहां पे ट्रायंगल सर्कल है, बाकी देखने की जरूरत नहीं है, इसमें मेरे दोनों फुलफिल हो गए, यही मेरा आंसर हो गया। और यही ट्रिक हो गई, यही समझदारी हो गई। आप एक डॉट को लेके चलो एलिमिनेट कर दो, दूसरे डॉट को लेके चलो बाकी वाले बस छोड़ दो, एक ही आंसर रह जाएगा। करते हैं दोस्तों कुछ और क्वेश्चंस करते हैं, थोड़े धीरे धीरे जब कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन आएंगे तब आपको भी मजा आएगा, चीजों को आराम से समझिएगा। क्वेश्चन नंबर 7 को देखते हैं। चलिए यहां पे अगर मैं देखूं तो पहले तो ओनली सर्कल अकेला, ये वाला जो डॉट है ना, आप नोटिस करें ना ट्रायंगल में है ना स्क्वायर में, ओनली सर्कल। तो पहले तो ओनली सर्कल को डॉट कर ही दिया जाए। यहां देखो ओनली सर्कल बचा ही नहीं, ये सर्कल जो है या तो ट्रायंगल में या स्क्वायर में आ ही रहा है, अकेला नहीं बचा। तो एक डॉट का तो मेरे से एक एलिमिनेशन मिल गया। अब दूसरा वाला देखो आप, अगर सर्कल के साथ ट्रायंगल चाहिए, स्क्वायर नहीं चाहिए, सर्कल के साथ ट्रायंगल चाहिए, स्क्वायर नहीं चाहिए, सर्कल के साथ ट्रायंगल चाहिए, भूल जाओ मेरे भाई, सर्कल के साथ ट्रायंगल तो चाहिए लेकिन स्क्वायर नहीं चाहिए।
सर्कल के साथ ट्रायंगल चाहिए, स्क्वायर नहीं चाहिए। दोनों डॉट को देखिए आप, ये वाला डॉट ओनली सर्कल का है, ये वाला डॉट सर्कल ट्रायंगल का है, स्क्वायर नहीं है, और यही हमें चाहिए। तो दोनों डॉट को बहुत बारीकी से देखना पड़ता है, समझना पड़ता है कि कहां डॉट लगाना होगा। और क्वेश्चन देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 8 में लिए चलते हैं। एक एक क्वेश्चन को बहुत आराम से देख रहे हैं, आप भी बहुत आराम से देखिए भाई। देखिए जरा, सबसे पहले ये वाला जो डॉट है, बताओ जरा इसका सिचुएशन क्या होगा। एक तो ट्रायंगल है, एक सर्कल है, सर्कल ट्रायंगल। जरा देखिए ओनली सर्कल ट्रायंगल है क्या? भाई ये सर्कल ट्रायंगल है लेकिन ओनली में नहीं है। क्यों? क्योंकि ये स्क्वायर में भी है, छोड़ देते हैं इसे। सर्कल ट्रायंगल आप देख लीजिए, यहां पे सर्कल ट्रायंगल है। सर्कल ट्रायंगल इतने में मिल रहा है लेकिन स्क्वायर भी मिल रहा है। सर्कल ट्रायंगल इतने में मिल रहा है लेकिन स्क्वायर भी मिल रहा है। बताइए एक सिंगल डॉट से मेरा आंसर आ गया। आप चाहें तो इसे वेरीफाई कर लीजिएगा, बाकी एक सिंगल डॉट से ही आंसर आ गया, आंसर सेकंड ही होगा। दूसरे डॉट को चेक कर लो भले ही। सर्कल और स्क्वायर, जरा देखो सर्कल स्क्वायर है क्या? बिल्कुल है। कितना आसान हो गया काम। और यही करना है दोस्तों, एग्जाम के लिए कॉन्फिडेंस ऐसे ही बनेगा। कुछ क्वेश्चंस मैं करवाऊंगा, बाकी क्वेश्चंस आप करेंगे। जब आप क्वेश्चन करेंगे कॉन्फिडेंस आपको जरूर मिलेगा। चलिए और लिए चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 9 और 10 को देखते हैं, आराम से देखिएगा, एक एक क्वेश्चन को आराम से समझिएगा। देखते हैं सेटिस्फाई किसे करना है। ये वाला पोर्शन अगर आप देखें तो ये क्या है दोस्तों, ये एक ट्रायंगल के साथ सर्कल है। आपको नजर आ रहा है एक ट्रायंगल और सर्कल है, स्क्वायर नहीं है ना इस डॉट में, स्क्वायर नहीं है, तो सर्कल ट्रायंगल। आराम से देखिए दोस्तों, सर्कल और ट्रायंगल। ये वाला डॉट जो मैंने लगाया है अभी, ये सर्कल ट्रायंगल का है, स्क्वायर नहीं है। सर्कल और ट्रायंगल जितना भी कॉमन पोर्शन है वो स्क्वायर के साथ है। सर्कल और ट्रायंगल का जितना भी पोर्शन है स्क्वायर के साथ है। सर्कल और ट्रायंगल का जितना भी पोर्शन है स्क्वायर के साथ है। कितना इजी हो जाता है अगर आपके दो डॉट में से वो वाला डॉट पकड़ में आ जाए। ये दोनों ही जो क्वेश्चन मैंने किए, लकीली वहां पे डॉट पड़ गया, मैंने वो डॉट को उठाया जो इजीली एलिमिनेट हो गया। एग्जाम में ऐसा हो या नहीं हो मुझे फर्क नहीं पड़ता, मुझे पता भी नहीं चलेगा। मेरी कोशिश रहेगी मैं उसे कैसे फास्ट करूं। अब मुझे करना क्या है, सिर्फ दूसरी वाली सिचुएशन को चेक ही तो करना है भाई। स्क्वायर और ट्रायंगल आप देखेंगे, स्क्वायर ट्रायंगल, जरा देखिए स्क्वायर ट्रायंगल, ये रहा स्क्वायर ट्रायंगल, ये डॉट अलग, ये डॉट अलग, दोनों फुलफिल हो गए। एक सिंगल झटके में सारा काम फटाफट हो गया। यही एग्जाम में करना है बस आपको, और कुछ करना ही नहीं है मेरे भाई। ध्यान से देखिएगा, अगला क्वेश्चन देखते हैं, 10 नंबर क्वेश्चन, ध्यान से देखेगा।
यहां पे एक डॉट तो सभी में है। आप देखेंगे ये जो डॉट है ना, ये ट्रायंगल में भी है, स्क्वायर में भी है, सर्कल में भी है। और ये वाला डॉट जो है ये ट्रायंगल और स्क्वायर में है, सर्कल में नहीं है। ट्रायंगल स्क्वायर में है, सर्कल में नहीं है। मुझे लगता है कि ये तो कॉमनली मिल जाएगा ना, हमें तो वो ढूंढना है जो अनकॉमन मिले, तो पहले एलिमिनेशन फटाफट हो जाए। तो हम क्या करते हैं दोस्तों, ऐसा डॉट ढूंढते हैं जो ट्रायंगल और स्क्वायर में हो। जरा देखिए ट्रायंगल और स्क्वायर में केवल हो, पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि यही एक वो पोर्शन है और ये तीनों का डॉट है। अकेला स्क्वायर स्क्वायर ट्रायंगल नहीं मिल रहा है। अकेला स्क्वायर ट्रायंगल आप देखिएगा यहां पे भी नहीं मिल रहा है। अकेला स्क्वायर ट्रायंगल दोस्तों ये तो हमें यहां मिल गया, अकेला स्क्वायर ट्रायंगल मिल गया। अकेला स्क्वायर ट्रायंगल देखिए जरा, अकेला स्क्वायर ट्रायंगल ये यहां पे मिल गया। तो अब दो ऐसी पोजीशन है जहां अकेला स्क्वायर ट्रायंगल तो हमें मिल गया। अब ढूंढना है कॉमन, तो इनको तो भूल जाएं जो हमने एलिमिनेट कर दिए। जरा यहां देखिए कोई कॉमन पोर्शन है ही नहीं जो तीनों में आ रहा हो, क्योंकि ऐसे फिगर बनाए हैं कि कोई जो इन दोनों में है या इन दोनों में या इन दोनों में, इन दोनों के चारों का तीनों का कॉमन कुछ भी नहीं है, यही एकमात्र बचेगा क्योंकि कॉमन यहां पे भी आ जाएगा। तो दो डॉट जो यहां पे हैं वही डॉट यहां के हैं, यही हमारा आंसर है। इसी तरीके से एक एक डॉट को ट्रेस करते जाइए, आंसर तक पहुंचते जाइए। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये लीजिए साहब, अगला क्वेश्चन है दोस्तों 11 नंबर आप सभी के लिए। वही सिचुएशन हमें देखनी है, वही चीजों को ट्रेस आउट करना है। यहां अगर आप देखेंगे तो आपको समझ आएगा कि मेरे को एक डॉट तो ऐसी जगह चाहिए जहां पे केवल स्क्वायर है और सर्कल है। स्क्वायर सर्कल, जरा देखिए स्क्वायर और सर्कल जहां पे मिल रहे हैं वो ट्रायंगल के भी अंदर है, छोड़ देते हैं। स्क्वायर और सर्कल जहां पे मिल रहे हैं, स्क्वायर और सर्कल जहां पे मिल रहे हैं वो ट्रायंगल के अंदर भी है, छोड़ दें इसे। स्क्वायर और सर्कल जहां पे मिल रहे हैं, स्क्वायर और सर्कल वो ट्रायंगल के अंदर भी है। अब दोस्तों ये तो हैट्रिक हो गई, तीसरा ऐसा पोजीशन मिल गया जो मेरे एक ही बार में एलिमिनेट हो गया। क्यों? आप देखिएगा स्क्वायर सर्कल तो मिलेगा ही मिलेगा, मिलना ही पड़ेगा, क्योंकि ये तीनों 100% एलिमिनेट कर चुके हैं हम। आप आराम से क्रॉस चेक करिए, जो दूसरा वाला पोर्शन है ये वाला, ये क्या है दोस्तों? स्क्वायर और रेक्टेंगल, स्क्वायर और ट्रायंगल, स्क्वायर ट्रायंगल। जरा देखिएगा यहाँ पे स्क्वायर ट्रायंगल का डॉट है क्या? बिल्कुल है साहब, ये वो डॉट है जहां सर्कल नहीं है और हमारा आंसर भी वही है।
लक की बात है दोस्तों, पहले डॉट से अगर सारे एलिमिनेट हो जाते हैं तो आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ जाता है, नंबर वन। नंबर टू, सिर्फ क्रॉस चेक करने का यानी टाइम भी बच जाता है। श्योरिटी तो नहीं है कि पहले कौन सा वाला डॉट आपको मिलेगा, बट ट्राई करते रहिए। यहां हम देखते हैं दोस्तों, अब चार फिगर आ गए हमारे पास, चार फिगर। तो एक तो वो है जहां तीनों चीजें मिल रही हैं और एक वो है जहां दो चीजें मिल रही हैं। तो पहले दो चीजों वाला देख लेते हैं। हमारे पास है रेक्टेंगल और सर्कल, इनका कॉम्बिनेशन है यहाँ पे, सर्कल रेक्टेंगल का कॉम्बिनेशन। जरा देखिएगा, सर्कल पूरा के पूरा रेक्टेंगल के साथ जब भी आ रहा है तो अकेला नहीं आ रहा है, हटा देते हैं इसे। सर्कल और रेक्टेंगल जरा देखिएगा, ये मेरा सर्कल है, ये मेरा रेक्टेंगल है, ये वाला पोर्शन ट्रायंगल में आ रहा है, ये वाला पोर्शन स्क्वायर में आ रहा है, ये वाला पोर्शन भी स्क्वायर में आ रहा है, ये भी काम का नहीं है। सर्कल रेक्टेंगल में दो तो एलिमिनेट हो गए हैं। सर्कल और रेक्टेंगल जरा देखें हम, सर्कल और रेक्टेंगल, क्या ऐसा कोई पोर्शन है जो बाहर है? जरा इसे गौर से देखिएगा, ये वाला पॉइंट, यहां एक मैंने डॉट लगाया है, ध्यान से देखेंगे, ये जो डॉट लगाया है ये सर्कल में है, रेक्टेंगल में है, स्क्वायर से भी बाहर है और ट्रायंगल से भी बाहर है। सर्कल और स्क्वायर जरा देखें कॉमन पोर्शन को, सर्कल यहाँ पे है और स्क्वायर यहाँ पे है, राइट, ट्रायंगल यहाँ पे, रेक्टेंगल यहाँ पे, इन दोनों का कॉमन पोर्शन यहाँ मिल जाएगा। दो एलिमिनेट हो गए, दो बच गए। ध्यान से देखिएगा मैंने क्या कहा आपको, ये सर्कल और रेक्टेंगल यहाँ पे मिल रहा है, ये सर्कल और ये रेक्टेंगल यहाँ पे मिल रहा है। अब दूसरी वाली पोजीशन, दूसरे में बाकी तीनों होने चाहिए रेक्टेंगल को छोड़ के, रेक्टेंगल को छोड़ के बाकी तीनों। आप देख सकते हैं ये एक सर्कल है, ये स्क्वायर है और ये ट्रायंगल है। तो आपको ट्रायंगल को छोड़ के बाकी तीनों चाहिए। जरा देखें, रेक्टेंगल को छोड़ के, दोस्तों रेक्टेंगल को छोड़ता हूं तो यहां पे सर्कल नहीं है और यहां पे स्क्वायर नहीं है, हटा दीजिए इसे। अगर मैं रेक्टेंगल को छोड़ देता हूं, रेक्टेंगल को छोड़ देता हूं तो ये वाली जगह, इतनी बड़ी जगह आप देखिएगा, सर्कल में भी है, स्क्वायर में भी है और ट्रायंगल में भी है, यानी कुल मिला के ये वो जगह है, ये वो क्वेश्चन का ऑप्शन है जहां ये सेटिस्फाई हो रहा है, ये dot situation भी मिल रही है और ये dot situation भी मिल रही है। सो क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर हो जाता है हमारा 4। ओके, सो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 12 के बाद और आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इस बार आया दोस्तों 15, और आप देख सकते हैं 15 नंबर क्वेश्चन में 3 डॉट है। 3 dot situation को हमें हैंडल करना है, हमें ध्यान रखना है। ये तो मुझे लगता है जितने ज्यादा डॉट होंगे ना, स्टूडेंट को लगेगा कि बहुत टफ हो गया। मैं तो बोलता हूं इजी हो गया, एलिमिनेशन फटाफट हो जाएगा। देखते हैं कैसे।
सबसे पहले तो ओनली ट्रायंगल, जरा देखो ओनली ट्रायंगल तो मुझे लगता है बहुत इजीली मिल जाएगा, ओनली ट्रायंगल तो मिल ही जाएगा, मतलब ही नहीं था दिमाग लगाने से, ओनली ट्रायंगल का काम हो गया। अब दो को उठाते हैं दोस्तों, यहां पे देखेंगे सर्कल और स्क्वायर को, जरा देखें सर्कल स्क्वायर कहां पे मिल रहा है, यहां पे ये ट्रायंगल का भी पार्ट है, नहीं चाहिएगा। ये वाला पोर्शन जो है ये सर्कल स्क्वायर है। यहां पे अगर आप देखेंगे सर्कल और स्क्वायर इतना ही है, क्योंकि स्क्वायर इतना ही है, सर्कल जो है वो पूरा है, तो सर्कल स्क्वायर का पोर्शन अगर हमें चाहिए तो यहां मिल जाएगा, आप देख सकते हैं पूरा के पूरा सर्कल स्क्वायर। दोस्तों सर्कल स्क्वायर यहां पे, ये जो डॉट मैंने यहां लगाया या ये यहां लगाया, ये सर्कल स्क्वायर का डॉट है। सर्कल और स्क्वायर का डॉट यहां पे देखिए, ये वाली जगह पे, ये वाली जगह सर्कल स्क्वायर में है, ट्रायंगल से बाहर है, सर्कल स्क्वायर में ट्रायंगल से बाहर है, सर्कल स्क्वायर में है, ये वाली ट्रायंगल से बाहर है, सर्कल स्क्वायर में। तो मजे की बात देखिए दोस्तों, सर्कल स्क्वायर से एक भी एलिमिनेट नहीं हुआ। अब एलिमिनेशन किससे होगा दोस्तों? इसी से होगा। आपके पास चाहिए एक तो ट्रायंगल और एक चाहिए स्क्वायर। जरा देखें ट्रायंगल स्क्वायर यहां पे मिल रहा है, लेकिन यहां सर्कल भी मिल रहा है। ट्रायंगल स्क्वायर यहां पे मिल रहा है, लेकिन स्क्वायर भी मिल रहा है। ट्रायंगल स्क्वायर जो है वो मिल तो रहा है, ट्रायंगल स्क्वायर यहां पे मिल रहा है, वाइट लगा तो है, पहले उसे देख लेते हैं। ट्रायंगल स्क्वायर ध्यान से देखिएगा, ट्रायंगल और स्क्वायर जो मिल रहा है वो सर्कल के साथ मिल रहा है। तो यहां अगर आप और जूम करेंगे तो ये जो दो जगह मिल रही है, ये स्क्वायर में भी है और ट्रायंगल में भी है। और इससे एक काम करते हैं, दूसरी जगह ढूंढते हैं। ये डॉट एक था ना, एक ये वाला पोर्शन आप देखिए इधर, ये जो यहां पे मैंने डॉट लगाया, जूम करके आराम से देखिएगा आपके बुक के अंदर, ये स्क्वायर में है, ट्रायंगल में है, लेकिन सर्कल में नहीं है। तो यही हमें चाहिए था और यही आंसर है। तो तीन वाले में हमें थोड़ा ज्यादा चलना पड़ा, लेकिन आंसर जरूर आया। ऐसा ही अभी करते हैं, देखिएगा थोड़ा इजी कर लेते हैं। ये वाला क्वेश्चन है दोस्तों, आप देखिएगा सर्कल तो चाहिए ही चाहिए, एक ऐसी जगह जो तीनों में कॉमन है, अभी उस पर दिमाग नहीं लगाते, तीनों पे कॉमन वाली पे, और तीनों पे कॉमन में वैसे मैंने जब देखा तो नजर आया कि यहाँ तीनों में कॉमन नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि सर्कल और ट्रायंगल बिल्कुल अलग चल रहे हैं, तो तीनों में कॉमन से वैसे ही एलिमिनेट हो गया। अब दो दो चलते हैं दोस्तों, पहले चलते हैं सर्कल स्क्वायर पे। ये मेरा सर्कल स्क्वायर आ गया, यहां ये सर्कल स्क्वायर आ गया, यहां ये सर्कल स्क्वायर आ गया, लेकिन एलिमिनेट हो गया, यहां ये सर्कल स्क्वायर आ गया। अब चाहिए क्या दोस्तों? Circle triangle. आप देखिए सर्कल और ट्रायंगल यहीं पे मिल रहा है। सर्कल ट्रायंगल मिल तो रहा है लेकिन स्क्वायर के साथ मिल रहा है। सर्कल ट्रायंगल मिल तो रहा है, ये रहा, और सर्कल ट्रायंगल अलग से नहीं मिल रहा है। आप देखिएगा सर्कल ट्रायंगल साथ में ही मिल रहा है, तो ये भी मेरा कैंसिल हो गया। अब बचे सिर्फ एक ही बचा, जहां पे कॉमन यहाँ पे आ गया, एक डॉट यहाँ आ गया, एक डॉट यहाँ आ गया, तीन डॉट की सिचुएशन फुलफिल हो गई। मैंने कुछ ना कुछ करके बाकी वाले एलिमिनेट कर दिए, और एग्जाम में भी तो यही करना है आपको, जो काम के नहीं होने एलिमिनेट करते चलिए। चलिए और आगे चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 19 पर आ गए हैं, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 19 अगेन तीन dot situation है। तीन dot situation को तीनों को अलग अलग सेटिस्फाई करना है हमें। चेक करते हैं, सिंगल को तो मत देखो, काम का नहीं रहता। अभी पहले तो ये देखते हैं दो का, ये है हमारा सर्कल, ये है मेरा स्क्वायर। सर्कल स्क्वायर को कॉमन ढूंढ लेते हैं, circle square, only circle square. देखिए दोस्तों ओनली सर्कल स्क्वायर यहाँ पे है, यहाँ पे सर्कल और स्क्वायर जितना भी है वो सारा ट्रायंगल के साथ है। सर्कल और स्क्वायर ध्यान से देखिए, ये वाला पोर्शन है, सर्कल और स्क्वायर ये वाला पोर्शन है, तो सर्कल स्क्वायर से तो एक एलिमिनेशन हो गया। अच्छा, कॉमन को ढूंढने की जरूरत नहीं कि कॉमन यहाँ पे भी है, कॉमन यहाँ पे भी है और कॉमन यहाँ पे भी है, तो कॉमन से दिमाग मत लगाओ। अब बच जाता है ये ओनली सर्कल। अब जो बच गया है वो ओनली सर्कल बच गया है। ओनली सर्कल यहाँ पे है, मिल गया। आप देखिए जरा, ओनली सर्कल मिल नहीं रहा है, ओनली सर्कल मिल नहीं रहा है, दोनों ही कैंसिल हो गए, दोनों ही कैंसिल हो गए, यही हमारा आंसर हो गया। मुझे लगता है इस बार ओनली सर्कल से फटाफट काम हो जाता, क्योंकि यहाँ ओनली सर्कल नहीं है और यहाँ भी ओनली सर्कल नहीं है। जनरली ओनली वाले को हम अवॉइड करते हैं, बाद के लिए रखते हैं, बट ठीक है। देखिए दोस्तों, जैसा क्वेश्चन है वैसा हमें करना होगा, हमें एक एक डॉट को ले जाना होगा, और वही बेस्ट तरीका है जो मैंने बताया आपको। अभी हम कहीं से भी शुरू करें, सबसे पहले यहां से शुरू करते हैं। देखिएगा सर्कल स्क्वायर, ये एक ऐसी जगह है जहां सर्कल और स्क्वायर चाहिए हमें। जरा इधर देखिए, सर्कल और स्क्वायर यहीं पे मिल रहा है, लेकिन सभी के साथ कॉमन है। सर्कल और स्क्वायर यहाँ पे देखिए अवेलेबल है, सर्कल स्क्वायर, सर्कल और स्क्वायर अवेलेबल है लेकिन वो साथ में ही है, एलिमिनेट कर दो। सर्कल स्क्वायर बिल्कुल पूरा अवेलेबल है, कोई दिक्कत नहीं है। अब मेरे पास दोस्तों दो ही चीजें बची। अच्छा, एक बात, तीनों में कॉमन जो है वो तो तीनों में मिल रहा है, यहाँ भी तीनों में कॉमन आ गया, यहाँ भी तीनों में कॉमन आ गया। अब जो बाकी बचा वो चाहिए, वही देखना है अपने को। आपको कहा है भैया ट्रायंगल और सर्कल, आप देख सकते हैं ये ट्रायंगल है, ये सर्कल है, ये डॉट जो है ट्रायंगल और सर्कल का है। जरा देखिएगा, ट्रायंगल और सर्कल मिल तो रहे हैं लेकिन अलग से नहीं मिल रहे हैं, भूल जाओ इसे। ट्रायंगल और सर्कल मिल तो रहे हैं और अलग ही मिल रहे हैं, ये हमारा आंसर हो गया। तीन dot situation थी, तीनों को अच्छे समझा, तीनों को समझने के बाद अप्लाई किया और आंसर आ गया। चलिए और आगे लिए चलता हूं दोस्तों, अगले क्वेश्चन पे लिए चलता हूं। इस बार थोड़ा और व्यवस्थित नहीं, अजीब सा क्वेश्चन आ गया है।
क्वेश्चन नंबर 21, बहुत आराम से देखिएगा इस क्वेश्चन को, बहुत अच्छे से समझने का कोशिश करिएगा आप लोग। 21 में क्या कहा है देखिएगा, मेरे को तीन डॉट अलग अलग दिख रहे हैं, एक एक डॉट को एक एक समय पकड़ना है। सबसे पहले मैं लेता हूं इस डॉट को, ये कहाँ है दोस्तों, ये है सर्कल और स्क्वायर में। ध्यान से देख लो, ये है आपका सर्कल और स्क्वायर। जरा देखिएगा यहां सर्कल और स्क्वायर किधर है, ये वाला पोर्शन ओनली सर्कल स्क्वायर में आएगा, ये वाला पोर्शन ओनली सर्कल स्क्वायर में आएगा, यहाँ सर्कल और स्क्वायर में आएगा तो सर ये कॉमन, लेकिन ट्रायंगल में साथ में आएगा। सर्कल स्क्वायर बहुत आराम से, इतना बड़ा एरिया देखिए, तो सर्कल स्क्वायर तो हो गया मेरे भाई। अब लिए चलते हैं दोस्तों आपको ट्रायंगल और स्क्वायर पे, सॉरी not triangle, rectangle और स्क्वायर, रेक्टेंगल और स्क्वायर, जरा देखिएगा रेक्टेंगल और स्क्वायर, यहाँ पे रेक्टेंगल और स्क्वायर, ये जो पोर्शन मैंने यहाँ पे किया ना, ये वाला पोर्शन रेक्टेंगल और स्क्वायर का रहेगा। रेक्टेंगल स्क्वायर दोनों ही दूर दूर हैं, एलिमिनेशन हो गया। रेक्टेंगल और स्क्वायर यहाँ पे मिल रहा है, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये वाला पोर्शन जो मैंने डार्क किया है, ये इसको रेड कर देता हूँ शायद और अच्छे समझ आ जाए। ये वाला पोर्शन आ गया आपका स्क्वायर और रेक्टेंगल का, ये वाला पोर्शन आ गया स्क्वायर रेक्टेंगल का। अब तीसरी जगह बची दोस्तों जहां स्क्वायर रेक्टेंगल ट्रायंगल तीनों हैं, स्क्वायर रेक्टेंगल ट्रायंगल तीनों हैं, ये वाला मेरा आंसर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आप देखेंगे दोस्तों स्क्वायर और ट्रायंगल तो वैसे ही दूर दूर हैं, वैसे ही दूर दूर हैं, तो अपने आप ही अलग हो गया, एलिमिनेट हो गया, एलिमिनेट हो गया, हट गया, केवल आंसर बच गया 1, और यही हमारा आंसर है, 21 का आंसर हो जाएगा 1। चलिए और देखते चले जाते हैं दोस्तों, अच्छे से क्वेश्चन को करना है हमें। तीन dot situation है, देखिएगा सबसे पहली dot situation कहाँ है वो देखिएगा। कैसे लेके चलें, यहां से देखते हैं। यहां पे तीन चीजें चाहिए, स्क्वायर ट्रायंगल सर्कल। वापस देखिएगा, स्क्वायर ट्रायंगल सर्कल, रेक्टेंगल अलग है, स्क्वायर ट्रायंगल सर्कल। दोस्तों देखिएगा स्क्वायर ट्रायंगल सर्कल, ये रहा मेरे भाई, स्क्वायर ट्रायंगल और सर्कल। दोस्तों ट्रायंगल और सर्कल मिल ही नहीं रहे। स्क्वायर ट्रायंगल सर्कल देखिएगा, स्क्वायर ट्रायंगल सर्कल ये रहा मेरे भाई, स्क्वायर है, ट्रायंगल है और सर्कल है। Square triangle circle, square triangle circle, ये देखिए ये पोजीशन है, ये हो गया सर्कल, स्क्वायर और ट्रायंगल। चलिए तीनों में है, एक एलिमिनेट हुआ है। दूसरा डॉट देखिएगा दोस्तों, ट्रायंगल को छोड़ के बाकी तीनों कौन कौन से, circle square rectangle, circle square rectangle बनेगा ही नहीं क्योंकि यहां पे कॉमन ही है ट्रायंगल। ट्रायंगल कॉमन है तो मेरे को ऐसी कोई जगह मिलेगी नहीं जहां पे ट्रायंगल नहीं हो, क्योंकि ट्रायंगल के अंदर ही पूरा सर्कल है। दो एलिमिनेट हो चुके हैं। अब देखिएगा मुझे चाहिए था ऐसा फिगर जिसमें ट्रायंगल नहीं हो लेकिन स्क्वायर, रेक्टेंगल, सर्कल तीनों हो। अब आप देख सकते हैं स्क्वायर और रेक्टेंगल तो दोनों ही अलग हैं, ये भी मेरा एलिमिनेट हो गया। तीन एलिमिनेट हो चुके हैं, सेकंड वाले डॉट से ही आंसर आ जाएगा। मुझे ऐसा चाहिए था जहां स्क्वायर हो, रेक्टेंगल हो और ट्रायंगल नहीं हो, सर्कल हो, ये आंसर आ गया। फिर भी अभी तीसरी सिचुएशन बाकी है, only circle and rectangle, only circle and rectangle. ये देखिए साहब, ओनली सर्कल एंड रेक्टेंगल, तीनों dot situation. और तीसरी को तो चेक करने की जरूरत ही नहीं पड़ी, दो ही डॉट से हमारा सारा काम चल गया। तो ऐसे ही तो क्वेश्चन करने हैं दोस्तों, बस इसी तरीके से क्वेश्चन करते चले जाइए। चलिए दोस्तों लिए चलते हैं आखिरी के दो क्वेश्चंस पे। आखिरी दो क्वेश्चन इस dot situation के। यहाँ पे जो हमारे पास सर्कल, रेक्टेंगल, ट्रायंगल जितने भी सारे स्क्वायर बनते हैं, इस चैप्टर के ही आखिरी दो क्वेश्चन ले आए दोस्तों मैं, 29 एंड 30। ध्यान से देखेंगे, एक एक चीज को समझेंगे। पहले तो ओनली रेक्टेंगल को अलग से पहले तो देख ही लो ना मेरे भाई, ये ओनली रेक्टेंगल, ओनली रेक्टेंगल, यहाँ बेचारा ओनली रेक्टेंगल आएगा ही नहीं, घर भेज दो इसे। ओनली रेक्टेंगल, यानी कुल मिला के एक डॉट से एक एलिमिनेशन हो गया, मेरा काम फटाफट हो गया। अब देखते हैं बाकी वाले क्वेश्चंस को कैसे करना है। तो यहां पे मैं देखता हूं, आप कोई भी डॉट ले लीजिए, पहले इस डॉट को लेते हैं। चलिए यहां पे अगर आप देखेंगे सारे कॉमन है रेक्टेंगल को छोड़ के, रेक्टेंगल नहीं है ना, तो रेक्टेंगल नहीं है तो मेरे को चाहिए सर्कल, स्क्वायर और ट्रायंगल। सर्कल, स्क्वायर, ट्रायंगल, जरा देखिएगा, सर्कल, स्क्वायर, ट्रायंगल जरा कोई जगह पे है क्या? यहां पे सर्कल, स्क्वायर, ट्रायंगल, इधर देखिएगा, ये जो डॉट लगाया मैंने ये सर्कल में है, स्क्वायर में है और ट्रायंगल में है और रेक्टेंगल में नहीं है। रेक्टेंगल को छोड़ दूं दोस्तों तो ये वाला जगह सर्कल में है, स्क्वायर में है और ट्रायंगल में है। रेक्टेंगल को छोड़ दूं दोस्तों, इससे तो एलिमिनेशन ही नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि ये जगह बहुत इजीली अवेलेबल हो गई। अब जो बच जाता है उसे देख लो मेरे भाई, ये वाली जगह केवल दो में है, सर्कल एंड ट्रायंगल, केवल दो दोस्तों, सर्कल ट्रायंगल। देखिए सर्कल ट्रायंगल नहीं बन पाएगा, सब में कॉमन है। सर्कल और ट्रायंगल अगर आप देखें तो ये वाली जगह जहां मैंने डॉट लगाया है ये सिर्फ सर्कल है और सिर्फ ट्रायंगल है। आंसर यही आना चाहिए, बच गया है उसे एलिमिनेट कर लेते हैं दोस्तों। सर्कल और ट्रायंगल जरा देखिएगा, कॉमन पोर्शन इतना है सर्कल और ट्रायंगल का, यहां भी कोई ना कोई है, यहां भी कोई ना कोई है और यहां भी कोई ना कोई है, यानी कुल मिला के अकेला सर्कल ट्रायंगल नहीं बचेगा। यही मेरा आंसर हो जाएगा जो मैं पहले ही राइट लगा चुका था। इसी तरीके से कॉन्फिडेंस आएगा अगर आप क्वेश्चन करेंगे। दोस्तों अगर आपने अभी तक इस वीडियो को शेयर नहीं किया है, जैसे ही वीडियो पूरा होता है शेयर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि इस तरह के और भी बहुत सारी नई बुक्स, बहुत सारे नए वीडियोस अपडेट आपको मिलते चले जाएंगे। आखिरी क्वेश्चन बच गया है, उसे भी पूरा कर लेते हैं। जब इतना हमने वीडियो देखा है तो ये भी पूरा देख ही लेना चाहिए। चलिए होटल मैनेजमेंट का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है दोस्तों।
बड़ी अलग अलग दूर दूर डॉट की सिचुएशन आई है, तो कोई भी दो उठा लेते हैं। सबसे पहले उठाते हैं अपन ये वाली, ये कहाँ है देखिएगा, दो में है, सर्कल और स्क्वायर में नजर आ रही है आपको, ये स्क्वायर है, ये सर्कल है। ओनली सर्कल स्क्वायर देखिएगा, ओनली सर्कल स्क्वायर मिल ही नहीं रहा, एलिमिनेट हो गया। ओनली सर्कल स्क्वायर आराम से मिल गया मेरे भाई, ओनली सर्कल स्क्वायर आराम से मिल गया, ओनली सर्कल स्क्वायर आराम से मिल गया, यानी एक एलिमिनेट हो गया इससे। यहां देखें तो दो कौन से हैं दोस्तों, ट्रायंगल रेक्टेंगल, ट्रायंगल रेक्टेंगल, जरा देखिएगा ट्रायंगल रेक्टेंगल, भाई ये तो ट्रायंगल पूरा ही के पूरा अंदर है, हटाई दो इसे। ट्रायंगल रेक्टेंगल पूरा के पूरा सर्कल के अंदर हटा दो, तो एक ही बच गया ना भाई, ट्रायंगल रेक्टेंगल यहां पे मिल गया। अब जो तीसरी dot situation है वो तो मिलनी ही पड़ेगी, फोर्थ में होगी होगी, नहीं होगी तो वो क्वेश्चन ही गलत हो जाएगा ना। चेक कर लेते हैं मेरे भाई, ये वाली जगह आप एक्सक्लूसिवली सर्कल और रेक्टेंगल के पास है, जरा देखिए सर्कल रेक्टेंगल के पास तो इतना बड़ा पोर्शन है, यही हमारा आंसर है। और ये हमारा dot situation चैप्टर भी समाप्त हो जाता है। धीरे धीरे ही सही दोस्तों सारे चैप्टर्स हमने समाप्त कर दिए हैं। अब आखिरी चैप्टर बाकी है, उसको भी पढ़ लीजिएगा आगे से। आखिरी दो चैप्टर बाकी हैं, 15 नंबर पे अभी हम हैं, 16 और 17 दो चैप्टर बाकी हैं, एक एक करके वो भी आ जाएंगे और इस प्रकार से बुक कंप्लीट हो जाएगी। आराम से चीजों को समझिए, कोई भी चीज ना समझ आए दोस्तों आपके पास कमेंट बॉक्स है, जरूर हमें हम तक पहुंचने का एक जरिया है, जरूर आप टाइप करें। इस बुक को बहुत अच्छे से यूज लें। Thank you and take care.